हेलो स्टूडेंट्स, तो जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि आपका NEET exam 7 मई को होने वाला है, जो कि काफ़ी करीब आ चुका है, जिसके लिए एनटीए ने एक dress code release कर कर दिया है कि आपको क्या पहन के आना है। बहुत से बच्चों को पहले से ही मालूम होगा, लेकिन बहुत से बच्चे इस बात से अनजान हैं जो पहली बार एग्ज़ाम देने जा रहे हैं, उन्हें नहीं पता है कि उन्हें क्या पहन के जाना है, कैसे कैरी करना है, चीज़ें क्या-क्या लेके जाना है। तो जिन बच्चों को नहीं पता है उन बच्चों के लिए वीडियो काफ़ी खास हो सकती है, क्योंकि इस वीडियो में आपको बताऊंगी नीट का dress code क्या है 2023 का, जो कि एनटीए ने रिलीज़ किया है कि आपको क्या पहन के जाना है, कैसे पहन के जाना है। गर्ल्स बॉयज़ दोनों के लिए वीडियो है, क्योंकि मैं दोनों के लिए बताने वाली हूँ, तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा दोस्तों। आगे चलते हैं, NEET 2020 dress code for male candidates. तो according to the NEET dress code, the male candidate need to wear half sleeve shirt और T-shirts. Full sleeve shirts are not allowed while the candidates are writing their test. तो जैसा कि आप लोग देख के समझ सकते हैं कि लड़कों को सिर्फ हाफ शर्ट या हाफ टी शर्ट में जाना है, full T shirt full sleeves उनके अलाउड नहीं है एग्जामिनेशन सेंटर पे उनका पहन के जाना। The clothes should not be elaborate, embroidered और विथ बिग फ्लैप पॉकेट्स, यानी कि आपको बहुत ज़्यादा एम्ब्रॉयडरी, बहुत ज़्यादा डिज़ाइनर कपड़े या बहुत ज़्यादा जेब जिसमें हो या बटन्स, चेन्स, ऐसे कपड़े आपको लगभग नहीं पहन के जाने हैं। कुर्ता पजामा भी अलाउड नहीं है। The candidate should wear conventional trouser और पैंट्स विदाउट बैगी पॉकेट्स। आपको नॉर्मल लोअर या ट्राउज़र पहन के आना जिसमें पॉकेट्स ना हो, जो विदाउट पॉकेट्स के लोअर्स आती हैं, या एक दो पॉकेट्स हो तो भी चलेगा, बट बहुत ज़्यादा पॉकेट्स उसमें ना हो। The candidate should wear chappals और sandals as shoes are strictly prohibited in the examination hall. तो जैसा कि आप लोग साफ-साफ देख सकते हैं कि जूते बिल्कुल भी नहीं पहन के जानी है। आपको स्लीपर्स या सैंडल्स जो कि लाइट सोल वाली हो, लड़कों को वही पहन के जाना है। तो लड़कों ने अपना समझ लिया होगा उन्हें क्या पहन के जाना है, उन्हें एकदम हाफ स्लीव्स की टी शर्ट में जाना है, प्लस उन्हें लोअर पहन के जाना है और सिर्फ स्लीपर या सैंडल में जाना है उन्हें। उसके अलावा कोई फैशन वहाँ नहीं चलेगा आपका। तो आगे चलते हैं लड़कियों की तरफ। लड़कियों का dress code देखते हैं। Female candidate should not wear loud, elaborately embroidered, flashy clothes with brooches और बटन्स। मतलब कि लड़कियों को ऐसे कपड़े नहीं पहनने जिसमें ब्रूचेस लगे हों या बहुत ज़्यादा बटन्स लगे हों या बहुत ज़्यादा फैशनेबल टॉप्स वगैरह, ऐसा कुछ भी पहन के नहीं जाना है। और लड़कियों के लिए भी फुल स्लीव्स के कपड़े अलाउड नहीं है, उन्हें भी हाफ स्लीव्स में ही जाना है। It is advise to avoid wearing jeans, palazzo and leggings on examination day. उनके लिए जीन्स, प्लाजो और लेगिंग्स यानी कि ऐसे कपड़े पहन के जाना भी अलाउड नहीं है। High heels and shoes with thick soles should be avoided. समझ गए आप लोग, हाई हील्स और बहुत ज़्यादा मोटे जूते, पहली बात तो जूते ही अलाउड नहीं है और हील्स भी अलाउड नहीं, तो आपको ऐसा कुछ भी नहीं पहन के जाना है। It is advisable to wear sandals and chappals on this day. समझ गए आप लोग, सैंडल वो भी एकदम फ्लैट वाले जो कि कैसे बोलते हैं आपको एकदम नॉर्मल सोल की जो आती हैं सैंडल्स पहन के जाना या फिर स्लीपर्स पहन के जाइए आप लोग। Female candidate should avoid wearing jewellery during the examination. हाँ, आपको ज्वेलरीज बिल्कुल भी नहीं पहन के जानी है। और कोशिश कीजिएगा जो फीमेल्स ब्रा पहनती हैं जिसमें हुक होता है, आप कोशिश कीजिए आप स्पोर्ट्स ब्रा पहन के जाइए या फिर आप लॉन्ग स्पेगड़ी में जाइए, बट आप एक दिन के लिए आप अवॉइड कीजिए अपना हुक ब्रा, क्योंकि लास्ट टाइम आपने भी देखा था कि काफ़ी कलेश, काफ़ी कांड हो चुका था इसके चक्कर में। तो लेट मतलब गर्ल्स भी जो सूट पहन के जाती हैं वो काफ़ी लूज सूट में जाएं, हाफ स्लीव्स वाले सूट में जाएं, ये पौना आस्तीन फुल आस्तीन आप अवॉइड करें, एक दिन की बात है। और बाकी लड़कियां हैं तो वो टी शर्ट लोअर नॉर्मल एकदम, एक दिन के लिए कोई फैशन नहीं है आपका, lower T shirt sandal slipper इसमें जाइए लड़कियां। Customary dress for NEET 2023 exam, ऐसी ड्रेसेस जो कि मतलब कुछ रिलीजर रिलीजियस होती हैं, जैसे कि बुरखा या जो पग वगैरह लगाते हैं उन लोग के लिए, तो उन लोग को एग्जामिनेशन सेंटर पे एक घंटा पहले पहुंचना है ताकि उनकी अच्छे से मतलब चेकिंग हो सके, बिना काफ़ी मतलब आई मीन स्मूथली उनकी चेकिंग हो सके। तो जो किरपन, कड़ा, कंघा, ये सब चीज़ें मतलब जो रिलीजियस जो क्लोथ्स हैं, कुछ लड़कियां बुरखा मतलब हमेशा रखती हैं, उस हमेशा बुरखा में रहती हैं, तो ऐसे बच्चे एक घंटा रिपोर्टिंग टाइम से पहले जाके रिपोर्टिंग करें और अपनी चेकिंग करा लें, अदरवाइज़ उन्हें बाद में उन्हें भी दिक्कत आएगी। NEET 2023 prohibited dress code items जो कि बिल्कुल नहीं ले जाना है, वो कौन कौन से आइटम्स हैं मैं आपको बताऊंगी। Electronic items like mobile phones, earphones, pen drives, microphones, watches and Bluetooth devices are not permitted inside the examination hall. That means आपको ये आपका वॉच, फ़ोन, ये सब तो कॉमन सेंस की बात है, ऑब्वियसली आपको नहीं लेके जाना है। माइक्रोफोन, ब्लूटूथ, कुछ भी पेन ड्राइव वगैरह कुछ भी आपके पॉकेट में या आपके हाथ में ऐसा कुछ नहीं होना चाहिए, अदरवाइज़ आपको वहाँ से निकाल दिया जाएगा। Packed or unpacked and personal water bottles will not be allowed inside the examination center. Candidates suffering from diabetes or any similar medical condition will be permitted to carrying food, medicines or a trans transparent water bottle. मतलब कि आपको ऐसा कुछ भी खाने का सामान या फिर दवाइयाँ या फिर ऐसा कुछ नहीं लेके जाना है। अगर आपको डायबिटीज़ या ऐसी कोई बीमारी है तो ही आपको मेडिसिन वगैरह अलाउड होगी। उसके लिए भी उन्हें आपको अपनी वो प्रूफ दिखाना पड़ेगा कि हाँ आपको डायबिटीज़ है या आपको कोई बीमारी है और आपको मेडिसिन लेना इंपॉर्टेंट है। अदरवाइज़ वहाँ आपको पानी वगैरह सब कुछ मिलेगा, तो आपको ऐसा कुछ भी ले जाने की ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट है pen, pencil, eraser, paper, scales, calculator, geometry box and log tables are not allowed. मतलब आपको पेन, पेंसिल, आपको कुछ भी नहीं, आपको सिर्फ खाली हाथ, टी शर्ट, लोअर, चप्पल पहन के पहुंच जाना है और आपको कुछ भी नहीं लेके आना। Wallets, belts, goggles, caps, accessories, ornaments and cameras are not allowed. मतलब कि सिंपल सी बात है, आपको जीन्स नहीं पहनना तो आपको बेल्ट्स नहीं लगाना, वॉलेट्स नहीं ले जाना है आपको। आप एक ट्रांसपेरेंट पाउच में अपने कुछ पैसे डाल लीजिए और कॉइन्स नहीं, आप नोट लेके जाइएगा, ध्यान रखिएगा बच्चों। तो बस इतना ही था आपके वीडियो में। I hope आपको वीडियो समझ में आई होगी और कुछ बच्चों को हेल्प भी मिलेगी इससे। So thank you so much guys watching our videos, और ऐसे ही और वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।